लड़कियों या फिर महिलाओं का जीवन अपने आप में चुनौतीपूर्ण होता है, लेकिन अगर आप किसी हार्ड वर्किंग प्रोफेशन में हैं, जैसे कि जिम्नास्ट हैं, स्पोर्ट्स पर्सन हैं, बैले डांसर हैं या फिर होम मेकर हैं, तो कुछ विशेष स्वास्थ्य समस्याएँ आपको गिफ्ट में मिलती हैं, जिसे प्रिवेंट करने के लिए आपको विशेष उपाय भी करने पड़ते हैं। देखिए, मैं कोई फेमिनिस्ट अप्रोच नहीं शो कर रहा, पर ये स्वास्थ्य समस्याएँ हार्ड वर्किंग पुरुषों को भी होती हैं, मगर थोड़ा सा अंतर होता है और वो अंतर आप जरूर समझ पाएँगे आगे इसी वीडियो में। यहाँ स्पेशल एम्फेसिस गर्ल्स और वीमेन्स पर है और इसीलिए इस स्वास्थ्य समस्या को female athlete triad यानी कि एफ ए टी कहा जाता है। एफ ए टी में मेंस्ट्रुअल डिसफंक्शन, ईटिंग डिसऑर्डर और ऑस्टियोपोरोसिस का इंटर रिलेशनशिप होता है। साधारण शब्दों में कहें तो इनमें से एक कंडीशन अगर आपको आती है तो दो मुफ्त में ही आपको ये कंडीशंस मिल जाएँगी। और यकीन मानिए, इस पोटेंशियल सीरियस कंडीशन का जो भी डायग्नोसिस है या फिर ट्रीटमेंट है वो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। इसके लिए एक इंटरडिसिप्लिनरी टीम बनाने की जरूरत पड़ जाती है। पर हाँ, इसका प्रिवेंशन किया जा सकता है और प्रिवेंशन के लिए इस स्वास्थ्य समस्या को समझना जरूरी है। तो आइए एक एक करके समझते हैं। female athlete triad का एक कंपोनेंट होता है मेंस्ट्रुअल डिसफंक्शन, जिसको मैंने एक सेपरेट वीडियो में कवर किया है, जिसका लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इसे जरूर देख लें, जिससे कि आप इसे और अच्छे से समझ पाएँगे। female athlete triad का दूसरा कंपोनेंट है लो एनर्जी अवेलेबिलिटी। चाहे आपको ईटिंग डिसऑर्डर हो या फिर नहीं, डिसऑर्डर ईटिंग नहीं है तो आपको अपनी डाइटरी हैबिट को सुधारने की जरूरत है, ताकि आपको आपके डेली रूटीन के काम करने के लिए एनर्जी अवेलेबल हो सके। लेकिन अगर आपको डिसऑर्डर ऑफ ईटिंग है तो ध्यान दीजिए, यह चिंता की बात है। और सच बात तो यह है कि ज्यादातर को पता ही नहीं चल पाता कि उन्हें ईटिंग डिसऑर्डर है। देखिए, मुख्य रूप से दो प्रकार के ईटिंग डिसऑर्डर होते हैं, एक को एनोरेक्सिया नर्वोसा कहते हैं और दूसरे को बुलिमिया नर्वोसा। पहले एनोरेक्सिया नर्वोसा देखिए, ये एक ऐसी साइकोलॉजिकल कंडीशन होती है जिसमें व्यक्ति खुद को ओवरवेट समझने लगता है। ये कंडीशन एडोलसेंट के टाइम पर ज्यादा होती है और लड़कों की तुलना में लड़कियाँ इससे ज्यादा प्रभावित होती हैं। ऐसी कंडीशन में व्यक्ति खुद को भूखा रखता है या फिर ज्यादा एक्सरसाइज करता है, डेली कैलोरीज इंटेक को मिनिमाइज करता है, कुछ सर्टेन फूड आइटम्स को रेस्ट्रिक्ट करके रखता है, बहुत ही ज्यादा रेस्ट्रिक्ट ईटिंग पैटर्न शो करता है। लेकिन कमाल की बात तो ये होती है कि ये सब करते समय वो व्यक्ति ओवरवेट होता ही नहीं है, बस उसे ही ऐसा लगता है कि वो ओवरवेट हो रहा है या ओवरवेट हो जाएगा। एनोरेक्सिया नर्वोसा को भी स्टडी के लिए दो भागों में बांट दिया गया है, एक तो है रेस्ट्रिक्ट टाइप और दूसरा है बिंज ईटिंग या फिर पर्गिंग टाइप का। रेस्ट्रिक्ट टाइप में व्यक्ति वेट लॉस को अचीव करने के लिए कैलोरी इंटेक को रेस्ट्रिक्ट कर देता है, जैसे कि डाइटिंग करता है, फास्टिंग करता है या फिर ओवर एक्सरसाइज करता है।
जबकि पर्गिंग टाइप में पर्सन वेट लॉस को अचीव करने के लिए वॉमिटिंग करता है या फिर लैक्सेटिव या डायूरेटिक्स जैसे मेडिसिन का यूज करने लगता है। लैक्सेटिव डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं कॉन्स्टिपेशन के केस में, जब डाइट में fibre, plenty of food intake, regular exercise के बाद भी कॉन्स्टिपेशन रहता है, तब जाकर डॉक्टर ऐसे मेडिसिन को एडवाइस कर सकते हैं। और डायूरेटिक्स यूरिन के प्रोडक्शन को बढ़ा देता है, basically excretion of water from body. इसे वाटर टैबलेट भी कहते हैं। डॉक्टर्स जानते होंगे इसका सही यूज कब करना है, कब नहीं करना है, लेकिन जो वेट कैटेगरीज वाले खेल होते हैं उसमें ये डोपिंग के रूप में कैटेगराइज है, क्योंकि अक्सर वेट कैटेगरी में खेलने वाले कुछ खिलाड़ी अनएथिकल रूप से डायूरेटिक्स का इस्तेमाल करते हैं वजन को कम करने के लिए, वो भी कम समय में। ये घातक होता है। चलिए एनोरेक्सिया नर्वोसा के कॉजेज को डिस्कस करें तो एक तो है सोशल फैक्टर। अक्सर पेरेंट्स, रिलेटिव्स, फ्रेंड्स, नेबरहुड में कोई ना कोई बॉडी शेमिंग या फिर फिजिकल अपीयरेंस पर कमेंट करता रहता है, जो एनोरेक्सिया नर्वोसा की ओर पर्सन की साइकोलॉजी को लीड करता है। कुछ ऐसे ऑक्यूपेशन हैं जैसे कि मॉडलिंग, जिम्नास्टिक, बैलेट डांसिंग आदि में थिन बॉडी की डिमांड होती है और ऐसे प्रोफेशन में जाने की जिसके पास स्ट्रॉन्ग डिजायर होती है उसके अंदर भी एनोरेक्सिया नर्वोसा कॉज होता है। दूसरा है बायोलॉजिकल फैक्टर, जैसे अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी सफर कर रही है एनोरेक्सिया नर्वोसा से, तो बच्चे के जन्म के बाद उस बच्चे में 20% ज्यादा चांस होते हैं एनोरेक्सिया नर्वोसा डिसऑर्डर से अफेक्ट होने के। कुछ इंडिविजुअल फैक्टर्स भी होते हैं, जब कोई व्यक्ति किसी ग्रुप में खुद को सुपीरियर साबित करना चाहता है तो भी ऐसी प्रॉब्लम आती है, क्योंकि स्ट्रिक्ट टाइम, रूल और हैबिट को परसू करने लगता है ऐसा व्यक्ति। कुछ पीयर प्रेशर टाइप का आप समझ सकते हो। एक और फैक्टर परफॉर्मेंस प्रेशर का भी होता है, खास करके स्पोर्ट्स में, क्योंकि अक्सर कोच इनकरेज करते हैं प्लेयर्स को कि वो वेट कम रखें, जिसके कारण भी एनोरेक्सिया नर्वोसा कॉज होता है। एनोरेक्सिया नर्वोसा के सिम्टम्स की बात कर लेते हैं। इसमें एक्सट्रीम वेट लॉस होता है, थिन अपीयरेंस रहता है, फटीग ज्यादा रहती है, इंसोम्निया या फिर अनिद्रा भी हो सकती है, रेस्ट्रिक्टेड फूड इंटेक होता है, व्यक्ति नॉर्मल वेट या हेल्दी वेट पर स्टे नहीं करता, वेट गेन से डरता है और इसकी सीरियसनेस को भी डिनाई कर देता है। सेल्फ एस्टीम बहुत ही लो होता है। ट्रीटमेंट के उपायों के लिए सबसे पहले तो डॉक्टर से मिलें, खुद को फिजिकल एक्टिविटीज या फिर रिक्रिएशनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व करें ताकि माइंड डाइवर्ट हो सके। एडल्ट्स के केस में कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी हेल्पफुल होगी, जिसको स्पेसिफिकली इसी एम के साथ शुरू किया जाए जिससे ईटिंग पैटर्न नॉर्मलाइज हो सके। वेट गेन को सपोर्ट करें। व्यक्ति को स्पेसिफिक बैलेंस डाइट के बारे में बताना चाहिए और यह यकीन दिलाना चाहिए कि हेल्दी नॉर्मल बॉडी उस व्यक्ति के फिजिकली और मेंटली कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा। इन सब उपायों को करने से पहले व्यक्ति को रियलिटी फेस करने के लिए तैयार करना है कि उसे ईटिंग डिसऑर्डर है। बॉडी को फोर्सफुली लीन रखना गलत है। उसे यकीन दिलाना है कि वो एक हेल्दी पर्सन है। स्टार्विंग की फिलहाल तो उसे कोई जरूरत नहीं है।
चलिए ठीक है, अगला ईटिंग डिसऑर्डर है बुलीमिया नर्वोसा। इस डिसऑर्डर में साइकोलॉजी एक साइकिल में चलती है बिंगिंग और पर्गिंग के। बिंगिंग के टाइम पर पर्सन ढेर सारा फूड कंज्यूम कर लेता है रैपिडली, जिसके कारण फिजिकल डिस्कम्फर्ट होता है, वेट गेन होने को लेकर एंजाइटी होती है, जो पर्सन को खाए हुए फूड को पर्ग करने के लिए इनकरेज करता है, पर्गिंग इंड्यूस करती है वॉमिटिंग। बुलीमिया नर्वोसा भी दो टाइप के होते हैं, एक तो पर्गिंग टाइप का और दूसरा है नॉन पर्गिंग टाइप का। आइए मैं आपको डिफरेंस समझाता हूं। पर्गिंग टाइप में व्यक्ति सेल्फ इंड्यूस वॉमिटिंग करता है या फिर मिसयूज करता है लैक्सेटिव, डायूरेटिक्स या फिर एनिमास का खाने के बाद। नॉन पर्गिंग टाइप में व्यक्ति कैलोरीज को रीड ऑफ करने की कोशिश करता है ताकि वेट गेन ना हो। व्यक्ति अपकमिंग मील को स्किप करने लगता है, रेस्ट्रिक्ट डाइटिंग और एक्सेसिव एक्सरसाइज करने लगता है ताकि वेट रिड्यूस कर सके। बुलीमिया नर्वोसा के कॉजेज की बात करें तो एक तो जेनेटिकल फैक्टर होता है। अगर फैमिली या फिर रिलेटिव में किसी को बुलीमिया नर्वोसा है तो चांसेस होते हैं कि इसके जीन डोमिनेट करके ऐसे डिसऑर्डर को कॉज करें। लो सेल्फ एस्टीम भी बूस्ट कर सकती है बुलीमिया नर्वोसा को, अगर व्यक्ति की ओपिनियन में वेट गेन हो रहा है तो। डिप्रेशन के कारण भी व्यक्ति बुलीमिया नर्वोसा का शिकार होकर के बिंग ईटिंग करता है। ऐसा देखा गया है किसी क्लोज रिलेटिव की डेथ होने पर जो डिप्रेशन आता है वो ज्यादातर बुलीमिया नर्वोसा कॉज करता है। कल्चरल और सोशल प्रेशर भी होता है। फैशन और मीडिया के कारण जो इन्वायरमेंट बना है आजकल हमारे चारों तरफ, वो व्यक्ति को वेट लॉस की ओर इनकरेज करता है या फिर इंटरेस्टेड बना देता है। सिम्टम्स की बात करें तो बिंग ईटिंग में व्यक्ति लार्ज क्वांटिटी में हाई कैलोरीज फूड इंटेक करने के बाद भी खुद को भूखा महसूस करता है। अर्ज डेवलप होती है बार बार खाने की। पर्गिंग टाइप में एक्सेसिव और रिपीटेडली ईटिंग के बाद, मतलब शॉर्ट इंटरवल में, व्यक्ति गिल्टी फील करने लगता है, खुद से नफरत होने लगती है, इसलिए वो वॉमिटिंग के मेथड को अपनाता है कि उसने जो भी फूड इंटेक किया है उसे वो बाहर निकाल सके। ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर से सलाह जरूर लें। कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी ले सकते हैं, मेडिटेशन शुरू कर सकते हैं, ये जरूर प्रभावशाली होगा। डॉक्टर के एडवाइस पर एंटी डिप्रेशन की मेडिसिन भी आप ले सकते हैं। वैसे तो हॉस्पिटलाइज ट्रीटमेंट यूजुअली नहीं होता, बट एक्यूट हेल्थ प्रॉब्लम आने पर एडमिट किया जा सकता है। उस व्यक्ति को हेल्दी वेट और न्यूट्रिशन के बारे में एजुकेट करना चाहिए, डाइटिशियन की हेल्प लेनी चाहिए आदि ऐसे कुछ उपाय किए जा सकते हैं। अगला डिसऑर्डर है ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस में जो बोन्स होती हैं वो कमजोर हो जाती हैं, या तो बोन डेंसिटी अच्छी ना हो या फिर इम्प्रॉपर बोन फॉर्मेशन हो तो। बोन्स में मिनरल कंटेंट्स बहुत ही लो हो जाते हैं। आपने भी सुन रखा होगा कि हमारी जो बोन्स हैं वो कैल्शियम, फास्फोरस कुछ इस तरीके के मिनरल्स से बनी हुई होती हैं, मतलब ये कंटेंट उसमें पाए जाते हैं। अगर ये वाले कंटेंट, ये जो मिनरल कंटेंट अगर कम होते हैं तो बोन डेंसिटी कम हो जाती है, जिसके कारण थोड़ी सी बोन हमारी पोरस हो जाती है, मतलब फ्रेजाइल हो जाती है, टूट सकती है जल्दी से।
अगर कारणों की बात करें तो osteoporosis mainly deficiency of calcium के कारण होता है। हम सभी जानते हैं कि कैल्शियम जरूरी है अगर हमें हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बोन्स चाहिए तो। और अगर कोई प्लेयर है या फिर किसी हार्ड वर्किंग प्रोफेशन में है तो उसके लिए ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ऐसा हमारे सोसाइटी में देखा गया है कि जो महिलाएँ होती हैं वो प्रॉपर सफिशिएंट अमाउंट में कैल्शियम इनटेक नहीं करती हैं। मिनिमम 100 मिलीग्राम डेली की रिक्वायरमेंट होती है कैल्शियम की बॉडी को, जिसको डाइट में शामिल करना जरूरी है। हमें ऐसे कंटेंट्स लेने चाहिए जिसमें कि कैल्शियम हो। दूसरा कारण होता है amenorrhoea. Amenorrhoea की कंडीशन में आपने पहले लेक्चर में देख लिया होगा, लंबे समय तक अगर menstruation पीरियड ना आए तो ये amenorrhoea की कंडीशन कही जाती है। Amenorrhoea की कंडीशन में ऑस्टियोपोरोसिस हो जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं महिलाओं को। डिसमेनोरिया की कंडीशन में हार्मोन का जो सेक्रीशन होता है एस्ट्रोजन का, वो रिड्यूस हो जाता है बॉडी में, जिसके कारण जो कैल्शियम है वो प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं हो पाता बॉडी में। अब कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन ना हो पाने के कारण जो चांसेस हैं कि मिनरल कंटेंट यानी कि बोन डेंसिटी कम होगी, जिसके कारण ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं। ऑस्टियोपोरोसिस कॉज होने का एक और कारण होता है ईटिंग डिसऑर्डर। जैसा कि अभी आपने पीछे पढ़ा है, एनोरेक्सिया नर्वोसा या बुलिमिया नर्वोसा होने की कंडीशन में लैक ऑफ कैल्शियम हो जाता है बॉडी में। इसके अलावा एडिक्शन जैसे कि smoking, alcohol, caffeine, tobacco ETC, ये सारे रिड्यूस कर देते हैं बोन डेंसिटी को। अगर फीमेल प्लेयर एडिक्टिव है तो उसे ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस ज़्यादा हैं। ये सिर्फ फीमेल प्लेयर्स पे अप्लाई नहीं होता है, सभी फीमेल पे अप्लाई होता है कि अगर आप ज़्यादा ऐसे कुछ एडिक्शन में हैं तो आपको ऑस्टियोपोरोसिस होने के चांसेस बहुत हाई हैं। इसके अलावा फास्ट ट्रैक exercise यानी कि फास्ट पेस से या हाई इंटेंसिटी के साथ जो exercise की जाती है उस दौरान भी जो बोन्स हैं वो वीक होते हैं। हार्मोनल चेंजेस जो आते हैं विमेंस की बॉडी में वो भी बोन्स को वीक करने का यानी बोन डेंसिटी को कम करने का काम करते हैं। ऐसी कंडीशन में भी ऑस्टियोपोरोसिस हो सकता है। चलिए मैंने आपको अलग से female athlete triad के तीनों कंपोनेंट समझा दिए हैं। पहला है लो एनर्जी अवेलेबिलिटी यानी कि इरेगुलर ईटिंग, दूसरा मेंस्ट्रुअल डिसफंक्शन यहाँ पे amenorrhoea, और बोन मिनरल डेंसिटी यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस। अब ये तीनों कंपोनेंट इस डिसऑर्डर में आपस में इंटरलिंक होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर ईटिंग डिसऑर्डर है तो ये रोल प्ले करेगा मेंस्ट्रुअल डिस्टर्बेंस में और एनर्जी डेफिशिएंसी रहेगी बॉडी में, जिसके कारण एक लो एस्ट्रोजन एनवायरनमेंट बन जाएगा जो कि लीड करेगा लॉस ऑफ बोन डेंसिटी को। और ये जो तीनों एस्पेक्ट्स हैं इस डिसऑर्डर के, ये अलग-अलग सेवेरिटी के साथ एग्जिस्ट कर सकते हैं। Female athlete triad के बारे में दशकों से लोग अवेयर नहीं थे और आज भी सोसाइटी में लोग इतने भी अवेयर नहीं हैं और इस बात को समझने का प्रयास भी नहीं कर रहे हैं कि इसके जो सीरियस लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो अच्छे नहीं हैं।
इस बात को समझने की जरूरत है कि एक अच्छी डाइट और रेगुलर exercise बेनिफिशियल होती है फीमेल एथलीट्स या फिर फीमेल्स के लिए। अगर डाइट और exercise आउट ऑफ बैलेंस हो गई तो रिजल्ट में आपको क्या मिलेगा? फॉर इंस्टेंस, ऐसा समझिए कि जो पहला कंपोनेंट है डिसऑर्डर ईटिंग, अगर डिसऑर्डर ईटिंग होती है तो जो ओवरऑल अमाउंट है फूड का वो कम हो गया, कैलोरी कम हो गई, जो खाना आपने खाया वो कम हो गया। और जब एनर्जी इनटेक है जो खाने से मिल रही है वो रेस्ट्रिक्ट हो गया तो वो कंबाइन हो जाता है exercise के साथ। बॉडी में चेंजेस आएंगे हार्मोनल लेवल्स पर और रेगुलेशन जो है हार्मोन्स का वो सही नहीं रह पाएगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब होगी, फ्यूचर में प्रेगनेंसी जैसी भी जो समस्या आती हैं वो उसका कारण भी एक हो सकता है जो इवेंचुअली ऑस्टियोपोरोसिस को भी कॉज करेगा। तो समझने की बात यह है कि female athlete triad में ये तीनों कंपोनेंट इंटरलिंक्ड हैं। अगर आपने लो एनर्जी अवेलेबिलिटी है यानी आप कैलोरी इंटेक कम कर रहे हैं तो वो आपके मेंस्ट्रुअल डिसफंक्शन को कॉज करेगा, जिस कारण से कैल्शियम की भी कमी होगी, बॉडी प्रॉपर कैल्शियम एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी और जिस कारण आपकी बोन्स मिनरल डेंसिटी कम हो जाएगी और ऑस्टियोपोरोसिस जैसे डिसऑर्डर आपको देखने को मिलेंगे। तो इन्हीं को मिलाकर कहा जाता है female athlete triad. I hope आप समझ चुके होंगे। थोड़ा सा लेंदी हो गया है लेकिन थोड़ी डिटेल में उतना समझाने की कोशिश करी है कि आप अपने लाइफ में ज़्यादा अवेयर रहें। एग्जाम तो पास करना बहुत बड़ी बात आपके लिए है ही नहीं। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ, अपने प्रियजनों के साथ शेयर जरूर करें। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे मोटिवेट जरूर करें। चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।